अगर आप एक इंडियन सीए है तो ये विडियो आपके लिए है मैं हूँ मॉनल शाहा मैं खुद एक सीए हूँ जेके शार ट्लासिस ते साथ जुड़ा हूँ करीब एक दशक से और मुझे बड़ा सम्मान है आपको बताते हुए जो CPA Ireland की डिगरी हासिल करना चाहते है ये डिगरी हासिल करना बेहद आसान है जिस्ते लिए मुझे आपके सिर्फ तीन दिन चाहिए इस ते बारे में आपनो और डीटेल में बात करेंगे तीन स्टेप के अंदर सबसे पहले स्टेप नमबर वन जहाँ पर आपको पांसो यूरो टीफी जमा करनी है CPA Ireland को जो करीब करीब 46,000 रुपे आती है इसके साथ साथ में मुझे आपके चार डॉक्युमेंट्स चाहिए चार डॉक्युमेंट्स ते नाम है Certificate of Good Standing उसके बाद आपका ICAI का Membership Certificate नमबर थ्री दो Professionally Written Letters of Reference और लास्ट में आपका ID काड जिसमें पासपोर्ट या ड्राइविन लाइसेंस वालिड माना जाता है मैं बात करना जाऊंगा एक और मिनिट आपके साथ में Document No.1 और Document No.3 के बारे में Certificate of Good Standing Document No.1 आप ही को अपलाई करना है ICAI Self Service Portal की Website के उपर से अगर दिक्कत आती है उसमें ये है हमारा CPA Ireland Dedicated Help Line Number कॉल करिए, WhatsApp करिए, हम आपकी सहाईता कर लेंगे उसके लिए Document No.3 जो था, नाम था उस था दो Professionally Written Letters of Reference उसमें भी अधर आपको दिक्कत आती है तो आप हमें वापस ये नंबर के उपर या तो WhatsApp या तो कॉल कर सकते हैं हम आपको उसका फॉर्माट भिजवा देंगे इसमें बोला क्या जाता है कि आपको Refer किया जा रहा है by ICAI के मेंबर द्वारा कि ये इंसान काबिल है CPA Ireland की बोडी में शामिल होने के लिए एग बार ये हो दिया चार डॉक्यूमेंट तयार हुए और 500 योरो का फी भर दिया हमने तो हमारा Step No.1 समापत हुआ Step No.2 सबसे थूशल स्टेप है जहाँ पर आपको तीन सबजेट हर सबजेट को CPA Ireland बोडी कोर्स बुलती है मतलब तीन कोर्सिस की एक्जाम देनी है जिसका कोचिंग कॉम्पलिमेंटरी है जिकेशा क्लासिस द्वारा ये ओनलाइन और ओफलाइन मोड में अवेलेबल है हर एक सबजेट के कोचिंग को 5 घंटे के करीब जाते है एक बार वो आपने सबजेट का कोचिंग कर लिया उसके बाद तुरंथ ही हम रिक्वेस्ट दरते हैं तुरंथ ही आप उसकी ओनलाइन असेस्मेंट टेस ले लो आपके लैप्टॉप पे से भी ले सकते हैं कही पर भी बैठ ये आपको 20 ग्वेस्टन पूछे जाएंगे हर सबजेट ये अंदर जिसमें से आपको 16 ग्वेस्टन का सही आंसर देना है अगर आप फेल हो जाते हैं उससे अंदर तो भी बिल्कुल टेंशन मत लीजेगा कोई एक्जाम रिटेक फी नहीं है और वो रिटेक टेस्ट जो है वो इमेडियेटली वापस अवेलेबल हो जाती है हर एक्जाम क्लियर करने के बाद आपको एक टोर्स कंपलीशन सर्टिफिटेट दिया जाता है तीन एक्जाम देने के बाद तीन सर्टिफिटेट मिलेंगे ये अपना स्टेप टू खतम हो दिया स्टेप नमबर थ्री में इट पाद से दस मिनिट का ओनलाइन ही MRA फॉर्म भरना पड़ता है CPA आयरलाइन को ही भरना पड़ता है और उस्ते बाद चार से छे वीक का आराम करिए आपके हाथ में आपकी CPA आयरलाइन की डिगरी आजाए थी जादा सोचिये मत इससे सरल डिगरी हासिल करना एक इंडियन सिये को मेरे इसाब से मुम्किन नहीं है कॉल करिए हमारे CPA आयरलाइन डेडिकेटिड हिल्प लाइन नमबर के उपर सेवा में हमेशा हाजिर है आपके शुकरिया आदाप थाइंक ये सो माच